आप देख रहे हैं YMS NEWS 24। आइए देखते हैं आज की खबर। दमोह मध्य प्रदेश से हेमराज सिंह जबेरा ब्लॉक ब्यूरो के साथ। जिला लोधी क्षत्रिय समाज ने वीरांगना रानी अवंती बाई लोधी सामुदायिक भवन दमोह में नवनियुक्त बी.आर.सी आदरणीय श्री पदम सिंह जी के पुनः बी.आर.सी पद पर नियुक्त होने पर समाज के लोगों ने स्वागत सम्मान कार्यक्रम का आयोजन किया, जिसमें सर्वप्रथम वीरांगना रानी अवंती बाई लोधी के छायाचित्र पर दीप प्रज्वलित एवं माल्यार्पण कर कार्यक्रम की शुरुआत की गई, जिसमें कार्यकारी अध्यक्ष श्री खिलान सिंह जी ने मंच संचालन करते हुए स्वागत हेतु समाज के लोगों को आमंत्रित किया एवं सभी ने बारी बारी से तिलक लगाकर एवं फूल माला पहनाकर तथा मिठाइयां खिलाकर बी.आर.सी पदम सिंह जी का स्वागत किया एवं बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं दी। साथ ही भोपाल में लोधेश्वर युवा बाहिनी के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर गिरबल लोधी जी द्वारा देवेंद्र ठाकुर को मध्य प्रदेश का प्रदेश अध्यक्ष कुछ दिनों पूर्व नियुक्त किया गया था, जिनका भी दमोह लोधी भवन में स्वागत सम्मान किया गया। कोरोना महामारी के चलते पदम सिंह मुंशी कलेक्टेड जी ने सभी लोगों के हाथों को सैनिटाइज किया एवं युवा अध्यक्ष दयालु ठाकुर ने सभी को मास्क एवं गमछा बांधने एवं सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखने की सलाह दी। इस दौरान आगामी कार्यक्रम 16 अगस्त अमर शहीद वीरांगना रानी अवंती बाई लोधी बलिदान दिवस जयंती समारोह के संबंध में भी चर्चा हुई तथा आगामी बैठक 5 अगस्त को की जाएगी, जिसमें कार्यक्रम की संपूर्ण रूपरेखा तय की जाएगी। कार्यक्रम में उपस्थित श्री खिलान सिंह लोधी, प्राचार्य नारायण सिंह लोधी, श्री के एस ठाकुर, युवा अध्यक्ष दयालु सिंह ठाकुर, कोषाध्यक्ष श्री गजराज सिंह लोधी, युवा सचिव श्री जागेश्वर सिंह लोधी, जिला महामंत्री विवेक सिंह लोधी, नगर अध्यक्ष राकेश सिंह लोधी, श्री मुकेश सिंह लोधी, श्री जुगराज सिंह लोधी, दशरथ सिंह लोधी, रूपेंद्र सिंह लोधी, पदम सिंह लोधी, राजेंद्र सिंह, नरेंद्र सिंह, राकेश सिंह, श्री राणा सिंह ठाकुर आदि समाज के युवाओं की उपस्थिति सराहनीय रही।